हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का मैं स्वागत करती हूं। आज का वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज का वीडियो हॉल वीडियो है। बिना फर्दर डिले किए चले स्टार्ट करते हैं। Let's start the video. आज का जो वीडियो है मिंत्रा का होल वीडियो है। ये है फर्स्ट कुर्ती जो मैंने ली है लिबास की। मोंगिया ग्रीन कलर है इसका और बहुत ही गहरा जो मोंगिया ग्रीन होता है वो कलर है। कैमरे में इतना अच्छे से वो कलर आ नहीं रहा है। आगे जो आएंगे एक दो कुर्तीज़ उसमें आपको इसका प्रॉपर शेड नज़र आ जाएगा। बहुत प्यारी कुर्ती है, रेयॉन कपड़ा है इसका। देख रहे हैं कपड़े का फोल कितना अच्छा है, एकदम लर्जना कपड़ा है। नीचे की तरफ एकदम इसका फोल आता है और बाजू है उस पर एक एक वाइट कलर की पट्टी दी गई है। लिबास ब्रांड है और एक्सेल साइज़ है, बहुत अच्छा फिटिंग आता है और पीछे से आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छा एकदम फिनिशिंग है। स्टिचिंग में धागा कहीं से निकला हुआ दिखेगा नहीं। आप मॉडल को देख सकते हैं कितना अच्छा इसका फिटिंग आता है और इसकी लेंथ का भी आइडिया आप ले सकते हैं। लगभग सभी कुर्तीज़ की जो लेंथ है 47 इंचेस के अराउंड है। 47 इंच की जो लेंथ होती है सूट की वो बहुत सफिशिएंट होती है किसी भी हाइट के इंसान के ऊपर, बिल्कुल अच्छे से लंबे जाती है, छोटी नहीं पड़ती है। इसका प्राइस अगर मैं बात करूँ, इसके प्राइस 1299 एम आर पी है और ये मुझे पड़ा है 619 का। और अब नेक्स्ट कुर्ते को देख लेते हैं। ये है ग्रे कलर का और इस पर जो वर्क किया गया है आप देख सकते हो। नेक पे सिर्फ एक लाइन है लेकिन ये एक लाइन बड़ी एलिगेंट सी है, बहुत सुंदर दिखती है। आपने ज़्यादातर देखा होगा राजस्थानी कपड़ों में जिस तरीके की एक पत्ती लगी होती है सिल्वर या गोल्डन कलर की जो मिरर जैसी लुक देती है, बस वही पत्ती यहाँ पे लगी हुई है जो कि एक स्टार शेप में है और उसको थ्रेड से कवर किया गया है जिससे वो बाहर ना आए। लेकिन मैं आपको बता रही हूँ कि जब इसको वॉश करते हैं तो इसको बहुत सारे कपड़ों के साथ आप मिक्स करके ना डालें, नहीं तो फिर ये पत्ती बाहर निकलने लगती है। तो इस चीज़ का प्रिकॉशन आप रखें, इसको थोड़ा सा सेपरेट वॉश करें। कलर वगैरह किसी भी कुर्ते में निकलने की दिक्कत मेरे सामने नहीं आई है आज तक। लिबास के मैंने बहुत सारे कपड़ों की परचेजिंग की है और मिंत्रा से ही की है। आप देख सकते हैं कि स्लीव्स के ऊपर बहुत ही प्यारा वर्क किया गया है। इसमें भी सेम जो नेक पे लाइन दी गई है पत्ती वाली, वही वाली सेम लाइन जो है इस पर स्लीव्स पे भी दी गई है। सभी कुर्तीज़ की 3/4 ऑफ लेंथ है, यानी कि 17 इंचेस के अराउंड होती है ये लेंथ और ये बिल्कुल बहुत सुंदर दिखती है। कोहनी से थोड़ा सा नीचे की तरफ आती है। आप नेक देख सकते हैं, कॉलर नेक है और लिबास ब्रांड है जो कि एक्सेल साइज़ का मैंने यहाँ लिया है। आपका जो भी साइज़ हो आप उसके अकॉर्डिंग अपना ऑर्डर कर सकते हैं। पीछे से मैं आपको इसका लुक दिखा रही हूँ। पीछे से भी आप देखिए कितना अच्छा फिनिशिंग है। लिबास के जो भी कुर्ते मैंने आज तक ख़रीदे हैं, सांगरिया भी ख़रीदा है, लिबास भी ख़रीदा है, बहुत ही अच्छे निकले हैं। अब इसके अगर मैं रेट की बात करूँ तो एमआरपी है इसका 1199, जो मुझे फोर फिफ्टी फोर में पड़ा है। बहुत ही जेन्युइन रेट है। देखिए आप सोचिए साढ़े चार सौ रुपये में क्या आता है, कुछ भी नहीं आता है। बहुत सस्ता कुर्ता पड़ा मुझे और ये मुझे सेल में मिला था, जो अभी दिवाली पे सेल लगी थी उसी टाइम मैंने ये सारे कुर्ते ख़रीदे हैं। अब देखिए इसका ओवरऑल लुक आप देख सकते हैं। इसको आप वाइट पैंट प्लाजो किसी के साथ कैरी कर सकते हैं। नेक्स्ट कुर्ते की ओर बढ़ते हैं। ये भी ग्रे कलर में ही है, लेकिन इसका ग्रे कलर पहले वाले ग्रे से अलग है। ये प्रॉपर ग्रे जो ब्लैकिश ग्रे होता है वो वाला है, और जो पहले वाला था वो थोड़ा सा नील दिया जो कलर होता है कुछ कुछ वैसा था। आप इसके स्लीव्स का डिज़ाइन देख सकते हैं, ये सारा एम्ब्रॉयडरी वर्क है, ब्लैक कलर के थ्रेड से किया गया है। ये कॉलर नेक नहीं है, ये सिंपल नेक है, सिर्फ गोल काट के और बीच में वी शेप दी गई है इसकी। और नेक पे देखिए कितनी प्यारी इन्होंने एम्ब्रॉयडरी की है, बहुत फिनिशिंग है एम्ब्रॉयडरी में, किसी भी तरह का धागा थ्रेड निकला हुआ नहीं है। आगे की तरफ आपको डोरी दिख जाएंगी जो कि है, और पीछे की तरफ हल्का डीप जो है राउंड नेक है। इस कुर्ते का जो कपड़ा है वो रेयोन कपड़ा है और पीछे का नेक बिल्कुल राउंड में और थोड़ा सा ही डीप है। बहुत अच्छा फोल्ड करता है। देखिए आप इसका फोल्ड देख सकते हैं, जब आप इसे पहनते हैं तो ये एकदम से लर्जना होके नीचे की तरफ फोल्ड करता है और इससे जो फिटिंग है वो काफ़ी अच्छी आती है। प्राइस देख लीजिए, एमआरपी है 1499 और ये मुझे पड़ा है सेल में 599 का, जो कि बहुत ही जेन्युइन सा रेट है। चलिए नेक्स्ट कुर्ते को देख लेते हैं। ये है नेवी ब्लू कलर में और इसका जो कपड़ा है वो कॉटन फैब्रिक है और ये बिल्कुल ऑफिशियल लुक देने वाला कुर्ता है, क्योंकि मैंने इसको उसी पर्पज़ से सोच के लिया है। काफ़ी अच्छा मुझे लगा, कोई चटक पटक नहीं है, बिल्कुल सिंपल सोबर और एलिगेंट सा लुक देते हैं। और जो इसके ऊपर आपको वाइट लाइन और ब्लू लाइंस नज़र आ रहे हैं, ये पूरा थ्रेड वर्क है, पूरा थ्रेड है, ये कोई भी प्रिंट नहीं है इसमें। और चार बटन इसमें दिए गए हैं और चार बटन के ऊपर एक हुक है जो अंदर की तरफ है और कॉलर के नीचे है, जिसे आप खोलकर वेयर कर सकते हैं। ये स्लीव्स हैं, स्लीव्स के बॉटम में आप देख सकते हो गोलाई में ये पट्टी उसे मोड़ के और इसे एक थोड़ा सा मजबूत सा बना दिया गया है और एक अलग सा उससे लुक भी आता है, क्योंकि पूरी जो लाइंस है वो वर्टिकल हैं और बाजू पे हॉरिजॉन्टल लाइंस आ रही हैं। लिबास ब्रांड है और एक्सेल साइज़ है। रेट देख सकते हैं, एमआरपी 1099 है और ऑफ़र प्राइस में मुझे ये 599 का पड़ा है। पीछे से बिल्कुल सिंपल है और पहनने के बाद इसका जो लुक है वो बहुत ही अच्छा आता है। ये देखिए, ये इसके अंदर एक पॉकेट दी गई है जो बिल्कुल ही इसी वजह से मुझे ये बहुत पसंद आया था, क्योंकि आपको इजी रहता है कुछ भी कैरी करने के लिए। आप इसका लुक देख सकते हैं, वाइट कलर के बॉटम के साथ आप इसे पहन सकते हैं। नेक्स्ट कुर्ता देख लेते हैं। ये है मूंगिया ग्रीन। आपको याद होगा मैंने जो पहला कुर्ता दिखाया था उस समय मैंने बोला था कि आगे के कुर्ते में आप वो सेम कलर देख पाएंगे। तो इस कुर्ते का जो कलर है बिल्कुल सेम आ रहा है, ऐसा ही पहले वाले कुर्ते का कलर था। उसके नेक पे एम्ब्रॉयडरी थी और इसके स्लीव्स पे एम्ब्रॉयडरी है। बिल्कुल नज़दीक से मैं आपको इस कुर्ते का जो है लुक दिखा रही हूँ। आप देख सकते हैं कि इसमें जो नेक है वो कॉलर नेक है। मैंने ज़्यादातर कुर्ते कॉलर नेक में लिए हैं और नीचे की तरफ एक we cut आ रहा है जिस पर एक पट्टी दी गई है और उस पर तीन बटन दिए गए हैं और एक टैसल लगाया गया है। ये मैं आपको स्लीव्स दिखा रही हूँ। स्लीव्स पर कसूती एम्ब्रॉयडरी की गई है, बहुत फिनिशिंग से की गई है और कुछ गोल्डन से थोड़ा हटके कुछ पिंकिश गोल्डन ऐसा कुछ कलर की ये कढ़ाई है। नीचे से इस तरह से कट दिया गया है और पाँच इंच की जितनी चौड़ी कढ़ाई की गई है और इस तरह से किनारे पर पाइपिंग दी गई है। बहुत सुंदर कढ़ाई की गई है। ये देखिए कढ़ाई के नीचे इस तरह से कपड़े से उसको कवर कर दिया गया है ताकि वो आपको चुभे नहीं। बहुत सारी छोटी-छोटी चीज़ों का ध्यान रखा गया है। लिबास ब्रांड है और एक्सेल साइज़ है और इसका प्राइस भी मैं आपको बता देती हूँ। M R P fifteen ninety nine का था जो मुझे ऑफ़र प्राइस में सिक्स थर्टी नाइन का पड़ा। बहुत खूबसूरत कुर्ता, पीछे की तरफ से भी आप देख सकते हैं, फिनिशिंग है अच्छी सी, प्लेन हो है पीछे से। और इस तरह से ये कुर्ता मुझे बहुत अच्छा लगा, इसका कलर और टेक्सचर मुझे सब कुछ पसंद आया। तो अगर आपको पसंद आता है तो आप भी अपने हिसाब से इसको ले सकते हैं। ओवरऑल लुक आप देख सकते हैं। इस तरह से ये पांच कुर्ते मैंने मिंत्रा से ऑर्डर किए थे, पर ये Myntra Haul अभी ख़त्म नहीं होता है। अब देखते हैं आगे क्या है। आगे कुछ स्पेशल है। मैंने कुछ टी शर्ट्स मंगाए थे। हम घर में आजकल टी शर्ट ही ज़्यादा पहनते हैं। ये एच आर एक्स कंपनी का है और जो ऋतिक रोशन का ब्रांड है। ब्लैक कलर है इसका, प्रॉपर ब्लैक कलर है। आप ये लाइन देख रहे हैं, ये लाइन ना, ये धागा खींचने की दिक्कत इस टी शर्ट में है। जैसे ही आया मैंने इसे पहना और इसका एक धागा खिंच गया, फिर थोड़ी देर में दूसरा धागा खिंच गया। इस तरह से इसके धागे लगातार खिंच गए, दो से तीन धागे। नीचे की तरफ गोल है। मुझे इसमें ये धागा खींचने वाली दिक्कत लगी बहुत ज़्यादा। आप इसे समर में पहन सकते हैं, विंटर की ये टी शर्ट बिल्कुल नहीं है। आप विंटर में इसे नहीं पहन सकते, आपकी बॉडी से चिपक जाती है। जैसे आपने देखा होगा जनरली कपड़े जो हैं एकदम सलवटें आने लगती हैं, बॉडी से बिल्कुल चिपक से जाते हैं। आ, तो उस तरह का ये फैब्रिक है। ये सिर्फ समर में ही आप पहन सकते हैं, विंटर के हिसाब से ये फैब्रिक नहीं है। स्पोर्ट पर्सन जो होते हैं वो जिस तरह के फैब्रिक पहनते हैं उस तरीके का ही ये फैब्रिक है। फिटिंग बहुत अच्छी आती है, कोई दिक्कत नहीं है। नीचे से गोलाई है टी शर्ट में, इसकी जो कटिंग है नीचे की तरफ ये मुझे बहुत अच्छी लगती है। इस तरीके की कटिंग से फिटिंग बहुत अच्छी आती है।
ये आप देख सकते हैं ब्लैक कलर की जो टी शर्ट थी उसी का ही दूसरा कलर है, ग्रीन कलर। मैंने ये दोनों सेम ही मंगाई थी और दोनों का रेट भी बिल्कुल सेम था, यानी कि वो भी टू सेवेंटी नाइन की मुझे पड़ी और ये वाली भी मुझे टू सेवेंटी नाइन की पड़ी। आप कपड़े का टेक्सचर देख सकते हैं किस तरह का कपड़ा है। बस आप इसे थोड़ा समर में ही पहनेंगे तो इसमें कोई बुराई नहीं है, क्योंकि टू एट्टी में कुछ भी नहीं आता है। चलिए तीसरा आइटम देख लेते हैं और क्या है। ये एक स्लिंग बैग है जो मैंने मिंत्रा से मंगाया है। मुझे एक स्लिंग बैग चाहिए था और काफ़ी टाइम से मैंने इसको अपनी विश लिस्ट में डाला हुआ था, लेकिन कभी भी इसका प्राइस सेवन फिफ्टी से नीचे नहीं आता था। तो अब जब दिवाली सेल लगी तो ये फाइव एटी सेवन का मुझे मिल गया और मैंने इसे जल्दी से ले लिया। वाइट कलर है, लियो कंपनी का ये स्लिंग बैग है। ऊपर की तरफ ये बक्कल दिया गया है जो कि गोल्डन कलर में है और बक्कल की जो क्वालिटी है वो बहुत ही अच्छी है। सारी ही जो इसकी चेन्स हैं और जो भी हुक्स हैं सभी गोल्डन कलर में हैं और गोल्डन भी कोई चीप कलर का जो एक आता है गोल्डन वो नहीं है, बहुत ही सोबर सा कलर है। अंदर का कपड़ा आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है और अच्छे से इसमें सामान कैरी कर सकते हैं। एक छोटी डायरी और आप अपना फ़ोन, कैश, काफ़ी सारी छोटी मोटी चीज़ें आप इसके अंदर डाल सकते हैं। ये इसका प्राइस टैग है, मैं आपको दिखा रही हूँ। थर्टीन नाइन्टी नाइन का ये इस एम आर पी था और फाइव एटी सेवन में मुझे ये मिला है। बहुत अच्छा लगा मुझे। आ, इसके बक्कल्स वगैरह की फिनिशिंग सब कुछ बहुत अच्छा था। आ, तीन इसमें जिप दी गई हैं, एक बाहर की तरफ आउटर एरिया में, एक आप अंदर की तरफ देखेंगे और एक मेन कंपार्टमेंट है वो। कुल मिलाकर तीन इसमें पॉकेट्स हैं और इस तरह से इसको टक करते ही ये बंद हो जाता है और अच्छी खासी एडजस्टेबल इसकी जो बेल्ट है वो है, मतलब आप इसको एडजस्ट करके छोटा बड़ा कर सकते हैं। बस इसमें मेरे को यही एक थोड़ी बात लगी कि शायद ये थोड़ा समय से रखा हुआ था इसलिए हल्का सा शायद यूज़ करते करते इसकी बेल्ट बिल्कुल स्मूथ हो जाए, नहीं तो ये हल्की सी मुझे थोड़ी सी अकड़ी हुई सी लग रही थी। ओवरऑल कोई प्रॉब्लम नहीं है, अच्छा है, ख़रीदा जा सकता है। नेक्स्ट है ये वाइट कलर की जीन्स। मुझे वाइट और ब्लैक दो कलर में जीन्स चाहिए थी तो मैंने वाइट कलर में भी ली है और ब्लैक कलर में भी ली थी। तो ये वाइट कलर में मैं आपको अभी दिखा रही हूँ। अब ये देखिए मेटल में इसका जो है बटन दिया गया है, अच्छा है, बिल्कुल बढ़िया सा इसका लुक है। और जो इसके नीचे की तरफ जो चेन है वो थोड़ा सा मेरे को कम पसंद आई क्योंकि वो हल्की सी अटकती है, पूरी तरह फ्लो में नहीं खुलती है, जैसे थोड़ा सा हल्का हल्का सा वो अटकती है, ऐसे लगता है जैसे थोड़ा सा वो पुरानी हो गई है। और थर्टी फोर साइज़ में आपको ये दिखा रही हूँ।
जो पॉकेट का कपड़ा है वो भी अच्छा है, मतलब आप उसे बुरा नहीं कह सकते। ये बहुत ज़्यादा शानदार भी नहीं है तो ये ख़राब भी नहीं है, बिल्कुल एवरेज है। ठीक लगा मुझे, बढ़िया लगा। अच्छे से अंदर की तरफ जो है पूरा जो पॉकेट्स हैं उसको बिल्कुल अच्छे से इन्होंने जिसे हम कहते हैं इंटरलॉक किया गया है। और कपड़ा जो है ये स्ट्रेचेबल है, ये मैं आपको अभी दिखाती हूँ। स्ट्रेचेबिलिटी इसकी गज़ब है, मुझे इसमें स्ट्रेचेबिलिटी सबसे अच्छी लगी, एकदम रबड़ की तरह स्ट्रेचेबिलिटी है इसमें। और जितना चाहें स्ट्रेच कर लेते हैं, बिल्कुल अच्छी स्ट्रेचेबिलिटी। इससे फ़ायदा क्या होता है, जैसे आप ज़्यादातर देखते होंगे जीन्स वगैरह जब हम पहनते हैं तो वो जब भी हम नीचे बैठते हैं तो खिसकने लगती है, तो वो सब दिक्कत इसमें काफ़ी कम होती है और बहुत अच्छी इजी टू वेयर है। और पॉकेट का तो मैंने आपको साइज़ दिखाई दिया है, पूरा हाथ उसके अंदर चला जाता है, अच्छे से डीप पॉकेट्स हैं। और ये छोटी पॉकेट है जिसमें आप कॉइन्स वगैरह रख सकते हैं, तो इसकी भी डेप्थ अच्छी है। ये हाई स्टार कंपनी की है और उसी का आप पैच दे सकते हैं, यहाँ पे जो टैग है वो लगाया गया है। और ये है पीछे की पॉकेट्स, पीछे की पॉकेट्स की जो डेप्थ है वो आपके फिंगर्स को कवर करेंगी, इतनी डेप्थ है। और फिनिशिंग है, सिलाई अच्छे से की गई है, किसी भी सिलाई में मतलब कच्चापन नहीं है। एक होता है कि कच्ची सिलाई है चलो बार बार खुल गई उधड़ गई, वो सब दिक्कत नहीं है, बिल्कुल अच्छी फिनिशिंग मजबूत वाली सिलाई की गई है। आप यहाँ पे इसकी फिटिंग देख सकते हैं, बिल्कुल वाइट है, शायद मे बी आपको वीडियो में इतनी वाइट नहीं दिख रही, लेकिन जो मॉडल ने पहना है बिल्कुल वैसा ही वाइट कलर है, एकदम वाइट। और ये पीछे से बेल्ट वगैरह अगर आपको लगानी है उस तरीके से हुक्स दिए गए हैं। और इसकी जो चौड़ाई है लगभग दो इंच के अराउंड बेल्ट की चौड़ाई आप लगा लीजिए। M R P twenty two ninety nine और ये मुझे पड़ी है ट्रिपल सिक्स में, यानी छः सौ छियासठ रुपये की मुझे ये पड़ी है। आप नीचे की तरफ से देख सकते हैं, इसकी गोलाई में वहाँ पे भी बड़ी अच्छी फिनिशिंग है, नीचे बॉटम में बहुत अच्छा है। इसका जो आ, मोड़ा गया है बड़ी फिनिशिंग से मोड़ा गया है, मतलब ओवरऑल मुझे ये काफ़ी अच्छी लगी, पहनने में काफ़ी कंफर्टेबल है। बस इसकी चेन थोड़ी अच्छी से स्मूथ होती तो इस पैंट में मैं किसी तरीके की कोई भी कमी नहीं निकाल सकती थी। तो मे बी कि थोड़ा टाइम रखे रखे ये हल्की सी ज़िप जो है वो थोड़ी सी कम स्मूथ हो जाती है, मे बी कि मैं इसको ज़्यादा दिन यूज़ करूँ तो ये स्मूथ हो जाए, बाकी इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ओवरऑल ये बहुत अच्छी परचेजिंग है और छः सौ छियासठ रुपये में ये परचेजिंग बहुत ही बढ़िया है। चलिए नेक्स्ट जीन्स देख लेते हैं। ब्लैक कलर की जीन्स, ये मेरी फेवरेट जीन्स है, ये बहुत ही अच्छी मुझे लगती है। और अच्छी क्यों लगती है इसका रीज़न भी मैं आपको बताती हूँ। इसमें देखिए तीन बटन दिए गए हैं आगे की तरफ, ये मुझे बहुत पसंद आए, इससे फिटिंग बहुत अच्छी आती है। और इसकी बेल्ट है वो भी तकरीबन तीन से लेकर चार इंच जितनी चौड़ी है, जो कि बिल्कुल टमी टक्कर की तरह आपको जैसे फिटिंग देती है।
यानी आपका जो ऊपर टमी एरिया है उसको बहुत अच्छे से फिट कर देती है, बहुत अच्छी फिटिंग उस एरिया में आती है। दोनों साइड आपको एक एक बटन और दिखेगा जो एक डिज़ाइनिंग की तरह दिए गए हैं। तो जैसे छोटे जो क्रॉप टॉप होते हैं या कुछ भी आप जीन्स के ऊपर पहनते हैं वो सब भी बहुत सुंदर दिखते हैं। और इसका जो ज़िप है वो भी बहुत अच्छे से खुलता है और अंदर जो पॉकेट का जो कपड़ा अंदर की तरफ दिया गया है वो भी बहुत अच्छा दिया गया है। तो इस जीन्स में मुझे कोई भी कमी नहीं लगी, मतलब कपड़े से लेके स्ट्रेचेबिलिटी, फिनिशिंग और हर चीज़ इस जीन्स की मुझे बहुत पसंद आई। और जो इसका कपड़ा है ये भी स्ट्रेचेबल है और ये मुझे पड़ी है सेवन थर्टी फाइव में, ऑफ़र प्राइस है ये इसका। और ये बाईस सौ निन्यानवे रुपये इसका एम आर पी था, जो कि मुझे काफ़ी सस्ता पड़ा है। ये दोनों जीन्स और बाकी जो सारे मैंने आपको कुर्तीज़ और जो भी पूरा Myntra Haul दिखाया है, सभी पूरा का पूरा हॉल मुझे sixty to seventy percent off में मिला है गाइस। बहुत रीज़नेबल है, आप फिटिंग देख सकते हैं, ऐसी फिटिंग गजब फिटिंग आती है। और पीछे हाई स्टार का ही लोगो लगा हुआ है और आप देख सकते हैं इसके पीछे के पॉकेट्स इस तरह के हैं। अच्छी खासी स्ट्रेचेबिलिटी है इसमें, दोनों ही पैंटों में स्ट्रेचेबिलिटी बहुत अच्छी है। और ये आप नीचे का बॉटम वाला हिस्सा देख सकते हैं जो हमारे एंकल के पास आता है, वो भी बहुत अच्छा से फिनिशिंग से बनाया गया है। मुझे उम्मीद है कि सारी ही चीज़ें आपको अच्छी लगी होंगी और कुछ पसंद आई होंगी। मैंने ये सारी चीज़ें सेल में ख़रीदी हैं और 60 से 70 परसेंट का मुझे ऑफ़ मिला है। मैं आप सभी को यही सजेस्ट करूँगी कि आप भी इन्हें सेल में ही ख़रीदें। सभी चीज़ों के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ।